वहीं इस पूरे मुद्दे पर JDU के वरिष्ठ नेता हैं KC tyagi, उन्होंने News24 से बातचीत की है। इस मुद्दे पर उन्होंने क्या कुछ कहा वो भी सुनिए।
क्या हुआ है इस वक्त हमारे साथ JDU के वरिष्ठ नेता KC tyagi हैं। सर ये बताइए, चीजें जो हो रही है तीन चार दिनों से आपको नॉर्मल दिखाई दे रहा है? मैं गठबंधन की बात कर रहा हूँ।
नहीं, गठबंधन में बिहार में कोई विवाद नहीं, विवाद ऑल इंडिया लेवल को लेकर के है। <clears throat> nitish kumar जी अपनी चिंताएँ कई अवसरों पर प्रदर्शित कर चुके हैं, व्यक्त कर चुके हैं कि सीटों का बंटवारा जल्दी होना चाहिए। जल्दी ना होने की वजह से घटक दलों में बेचैनी हो सकती है, जिसका नतीजा है कि टीएमसी के साथ वार्ता टूट गई है पश्चिमी बंगाल में, जिसका नतीजा है कि पंजाब में आम आदमी पार्टी ने कह दिया है कि वो सारी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। जहाँ तक बिहार का संदर्भ है, हम जब एनडीए से अलग हुए थे तो सोलह सांसद हमारे साथ थे। यूँ भी एक आम सहमति INDIA गठबंधन में बनी है कि सीटिंग सीटों को ना छेड़ा जाए, लिहाजा हमारा दावा जिन सीटों पर है उसके बाद जो सीटें बचती हैं वो आरजेडी, वामपंथी दल और कांग्रेस में बंटनी है, इसलिए यहाँ सब ठीक है।
लेकिन जिस तरीके से कल मुख्यमंत्री ने जो, अ, पब्लिक मंच पर जो बयान दिया तो अब लालू परिवार से जोड़ कर उसको देखा जा रहा है,
वो गलत जोड़ रहे हैं। और सैद्धांतिक तौर पर कर्पूरी ठाकुर जी के अलावा डॉक्टर लोहिया, जयप्रकाश नारायण और आचार्य नरेंद्र देव डायनेस्टिक सक्सेशन के पॉलिटिक्स में खिलाफ थे जब उन्होंने इंदिरा जी का भी विरोध किया। कर्पूरी ठाकुर जी की प्रशंसा में बोलते हुए nitish kumar जी ने कहा है कि जब रामनाथ ठाकुर को कुछ लोग टिकट देना चाहते थे लोक दल के, कर्पूरी ठाकुर ने विरोध किया और उन्होंने कहा कि नहीं, मैं राजनीति में परिवारवाद के खिलाफ हूँ, अगर उनको टिकट देना है तो मेरा टिकट काट दीजिए। इसको लेकर के किसी को अनर्थ नहीं लगाना चाहिए।
तेईस जनवरी को राहुल की जनसभा है पूर्णिया में, मुख्यमंत्री को निमंत्रण मिल चुका है, तो क्या वो जाएँगे रैली में या नहीं जाएँगे?
नहीं, पार्टी ने भी इस पर कोई निर्णय नहीं लिया।
मतलब संशय की स्थिति अभी बनी हुई है।
पार्टी ने इस पर अभी कोई फैसला नहीं किया।
बिहार में महागठबंधन एकजुट है,
अभी तक तो एकजुट है और इसके आगे भी एकजुट रहने की संभावना है।
तो हमारे साथ थे KC tyagi, इन्होंने साफ तौर पर कहा कि बिहार में महागठबंधन अभी तक एकजुट है और आगे भी एकजुट रहने की संभावना है। कैमरामैन ऋषि के साथ सौरभ कुमार, पटना, News24।
चलिए इस खबर पे हमारे सहयोगी सौरभ हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। सौरभ, आपका इंटरव्यू हम देख रहे थे KC tyagi के साथ। हालाँकि KC tyagi अभी खुलकर बोलने को तैयार नहीं है। वो कह रहे हैं कि बिहार में गठबंधन सेफ है, nitish kumar की नाराजगी जो है india alliance को लेकर है। तो ये ये क्या साफ तौर से दर्शाता है कि india alliance को लेकर खटास शुरू हुई और अब वो बिहार की सियासत में भी देखने को मिल रही है?
जी बिल्कुल रवि, समझने की जरूरत है कि अगर INDIA alliance के पहले ही बिहार में महागठबंधन की सरकार बनी थी, nitish kumar और लालू लालू प्रसाद यादव के बीच समझौता हुआ था और समझौता इस बात को लेकर हुआ था कि 2024 के पहले nitish kumar दिल्ली की राजनीति करेंगे और बिहार की बागडोर जो है वो तेजस्वी के हाथों सौंपी जाएगी और इसकी जिम्मेदारी खुद लालू प्रसाद यादव को सौंपी गई थी और उसके बाद INDIA गठबंधन बनता है और तीन बैठकें होती है, लेकिन उसके बावजूद राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव nitish kumar के नाम को आगे नहीं करते हैं। तो निश्चित तौर पर नाराजगी जो है वो सबसे पहले लालू प्रसाद यादव से है, आरजेडी से है। उसके बाद अगर यूं कहें कि नाराजगी फिर कांग्रेस से है, क्योंकि जिस तरीके से INDIA गठबंधन बनी और nitish kumar को कोई जिम्मेदारी, बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी गई और जिस तरीके से चीजों में देरी होने लगी, चाहे सीट शेयरिंग का मामला हो, फिर उम्मीदवारों को लेकर मामला हो, तो कहीं ना कहीं nitish kumar इन सारे चीजों से नाराज चल रहे थे। और उसके बाद जो अमित शाह का एक तरीके से ऑफर आता है, जब अमित शाह से यह पूछा जाता है कि अगर आपके पुरानी सा, साथी यानी nitish kumar फिर से अगर आपके एनडीए गठबंधन में आना चाहें तो आपका क्या होगा, तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि अगर कोई प्रस्ताव आता है तो हम विचार करेंगे। तो कहीं ना कहीं एक तरफ नाराजगी है और दूसरी तरफ बीजेपी का ऑफर है, तो उसी के बाद बिहार में यह अटकलों का जो बाजार है वह काफी गर्म हो गया है और चीजें जो चार पांच दिनों से दिखाई दे रही है यह कहीं से सामान्य नहीं है और इसीलिए यह कहा जा रहा है कि बिहार में कभी भी कुछ भी बड़ा हो सकता है।
बिहार में कभी भी कुछ भी हो सकता है। बीजेपी बीजेपी का भी अहम रोल हो जाता है। अगर मान लिया जाए nitish kumar एक बार फिर पलटी मारते हैं तो बीजेपी का क्या स्टैंड है? क्या वो दोबारा फिर nitish kumar के नेतृत्व में ही सरकार बनाएंगे या इस बार वो भी थोड़ा कहेंगे कि नहीं हमारी भी शर्तें हैं तभी हम गठबंधन करेंगे?
जी बिल्कुल रवि, बीजेपी की शर्तें हैं तभी मुझे लगता है कि इतनी देरी हो रही है, क्योंकि जिस तरीके से चीजें सामान्य नहीं चल रही है, अगर बीजेपी के तरफ से एज it is यानी पहले जिस तरीके से nitish kumar ने आरजेडी छोड़ा था, महागठबंधन छोड़ा था और बीजेपी में वो शामिल हुए थे और उसके बाद भी वह मुख्यमंत्री बने रहे थे, अगर मुझे लगता है कि इस बार उन सारी चीजों पर सहमति बन जाती तो बिहार में बड़ा खेला जो होने वाला है या जिसकी संभावना जताई जा रही है वह हो चुका रहता। लेकिन जरूर बीजेपी की तरफ से भी ऐसी कोई कंडीशन है, ऐसी कोई शर्तें हैं जिसके लिए मुझे लगता है कि ये पूरा जो डील होने वाला है या जिसकी संभावना जताई जा रही है उसमें देरी हो रही है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो देखना यह है कि बिहार की सियासत में कब क्या पलट जाए, कौन सा तूफान आ जाए, ये देखने वाली बात होगी। शुक्रिया सौरभ तमाम जानकारी के लिए।